हाँ बताओ। नहीं नहीं, चलिए ठीक है। आप यहाँ देखिए, आपको व्हाइट बोर्ड प्रॉपर दिख रहा होगा, osmosis. तो आज हम osmosis Explain करने वाले हैं। आप बिल्कुल शोर नहीं करेंगे, अगर ज़रूरत पड़े तो अपने माइक को म्यूट करके रखिए। मेरे कान में बहुत तेज़ से आपकी आवाज़ आती है, इसलिए आप लोग बिल्कुल शोर नहीं करेंगे, ध्यान से सुनेंगे और आप व्हाइट बोर्ड पे देखते रहेंगे। अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो आप माइक ऑन करके बता सकते हैं। चलिए osmosis देखिए, osmosis क्या है मैं उसको बहुत सिंपल वर्ड में आपको Explain करने वाला हूं। पहले मैं आपको एक एग्जाम्पल के साथ ले चलता हूं। देखिए एग्जाम्पल्स मैं ले चलता हूं और मैं आपको कई एग्जाम्पल दूंगा पूरे osmosis को Explain करते वक्त। सपोज that आपके पास दो कंटेनर हो, एक कंटेनर ये है और दूसरा कंटेनर ये हो। मैं आपको osmosis के बहुत सारे एग्जाम्पल देके समझाने वाला हूं। मैं शुरुआत करता हूं एक सिंपल से एग्जाम्पल से, और दोनों ही कंटेनर में एक एक लीटर सोडियम क्लोराइड का घोल हो, एक एक लीटर सोडियम क्लोराइड का घोल है दोनों में, लेकिन फर्क क्या है कि इसमें जो कंसंट्रेशन है वो अलग है। एक थर्टी परसेंट है, कितना है, एक थर्टी परसेंट कंसंट्रेट है, एक फिफ्टी परसेंट है, कितना है, फिफ्टी परसेंट कंसंट्रेशन है। That means इसमें जो है वो एक लीटर में, एक लीटर वॉल्यूम में, एक लीटर वाटर में three hundred M L, three hundred gram sodium chloride dissolve किया गया है। हाँ बताओ, क्या आवाज़ नहीं जा रही आपको? बिल्कुल शांत रहेंगे, आपको आवाज़ जाएगी। दूसरे में क्या है, एक लीटर वाटर में five hundred gram sodium chloride घोला गया है। अब ये सॉल्यूशन जब भी, जब किसी भी सॉल्यूशन में आपने, आपको पता होगा कि जब कोई सॉल्यूशन में solute और solvent दोनों अलग-अलग स्टेज के होते हैं, जैसे ये सोडियम क्लोराइड सॉलिड होता है और वाटर लिक्विड होता है, तो ये आप एक तरह से कह सकते हैं डब्ल्यू अपॉन वी सॉल्यूशन है। और डब्ल्यू अपॉन वी सॉल्यूशन बनाने के तरीके से बनाएंगे, मैं एक लीटर लिख दिया हूँ तो यहाँ इसका मतलब नहीं कि आप एक लीटर ही पानी डाल देंगे, मैं बता रहा हूँ कि एक लीटर वाटर रहना चाहिए। अब वो कैसे होगा, डब्ल्यू अपॉन वी सॉल्यूशन बनाने का तरीका मैंने आपको बताया है, तो डब्ल्यू अपॉन वी के तरीके से सॉल्यूशन बनेगा, वेट अपॉन वॉल्यूम इसको बोलते हैं, ठीक है। तो अगर ये दो सॉल्यूशन हो हमारे पास, एक थर्टी परसेंट सोडियम क्लोराइड हो और दूसरा फिफ्टी परसेंट सोडियम क्लोराइड हो। सोडियम क्लोराइड का सिंपल सा मतलब है नमक पानी का घोल। बस ये होता है कि जो आपको नमक मार्केट में अवेलेबल होता है वो प्योर नहीं होता, सोडियम क्लोराइड जो होता है वो एक्स्ट्रा प्योर होते हैं, ठीक है। तो ये दो घोल हैं, तो मैं इसी को लेके आपको osmosis समझाने की कोशिश करता हूं। देखिए osmosis हमेशा मेम्ब्रेन के बीच में होती है, मेम्ब्रेन से होती है। एक वर्ड होता है diffusion, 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 आपने पढ़ा होगा diffusion. तो एक वर्ड होता है diffusion, एक वर्ड होता है osmosis. osmosis और diffusion में थोड़ा सा अंतर होता है। जो osmosis होता है इसमें सेमी परमेबल मेम्ब्रेन होती है। सपोज that एक ये सेमी परमेबल मेम्ब्रेन है, यहाँ पे देखिए। अब सेमी परमेबल मेम्ब्रेन इतनी मोटी नहीं होती, मैं आपको दि-, दिखाई दे ताकि प्रॉपर आपको, इसलिए मैं आपको बना रहा हूँ। हाँ बताओ अब गौरव, बताओ आप। नहीं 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 नहीं, इस तरह से शोर नहीं करेंगे, माइक म्यूट करके बताएंगे। हाँ जिसको बोलना वही माइक खोलेगा। चलो बोलो। हाँ ये सेमी पर, ग्रीन कलर का जो मैं दिखा रहा हूँ ये सेमी परमेबल मेम्ब्रेन दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। या यहाँ पे आप ये वॉल को मान लीजिए हटा देते हैं, वॉल नहीं है यहाँ पे, ये एक सेमी परमेबल मेम्ब्रेन से अलग है। अब ये सेमी परमेबल मेम्ब्रेन इतनी मोटी नहीं होती, मैं आपको यहाँ पे आराम से दिखाई दे इसलिए इतना मोटा बना रहा हूँ। सपोज that ये एक सेमी परमेबल मेम्ब्रेन है। तो अब osmosis क्या है, कैसे होता है और क्या होता है वो मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करके बता रहा हूँ। देखो osmosis एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें लोअर कंसंट्रेशन से हायर कंसंट्रेशन की तरफ मूवमेंट होता है, और किसका मूवमेंट होता है? solvent का। किसका? solvent का। देखो यहां से यहां पे, यहां से यहां पे, और तब तक मूवमेंट होता रहेगा जब तक दोनों के कंसंट्रेशन बराबर नहीं हो जाए। अगर मैं आपको diffusion की बात करूं तो diffusion में इसी के अपोजिट होता है। लेकिन अब आप भ-, बहुत ध्यान से बात समझिएगा, मैं यहां पे कह रहा हूं कि लोअर कंसंट्रेशन से हायर कंसंट्रेशन की तरफ मूवमेंट होता है, लेकिन मूवमेंट किसका होता है? solvent का। ठीक है, यहां पे solute का मूवमेंट नहीं हो रहा है, यहां पे solvent का मूवमेंट हो रहा है। अगर इस सॉल्यूशन में बात करूं, सोडियम क्लोराइड के सॉल्यूशन में बात करूं, तो यहां पे दो चीजें हैं, एक solvent है और एक solute है। तो solute क्या है? solute नमक है, सोडियम क्लोराइड है, और solvent क्या है? वाटर है। तो अब ये आप अपने आप से ही सोचिए, समझ में आ जाएगा आपको। यहाँ पे वाटर की कमी है क्योंकि यहाँ पे कंसंट्रेशन ज़्यादा है, सोडियम क्लोराइड ज़्यादा है क्योंकि सोडियम क्लोराइड यहाँ 500 ग्राम है और वाटर एक लीटर वाटर में डिसॉल्व किया गया है, और वहीं पे ज़्यादा कंसंट्रेट है, ये सॉल्यूशन ज़्यादा कंसंट्रेट है और ये सॉल्यूशन कम कंसंट्रेट है। तो लोअर कंसंट्रेशन से हायर कंसंट्रेशन की तरफ मूवमेंट होता है, और मूवमेंट किसका होता है? solvent का होता है, ना कि solute का। जबकि diffusion की कंडीशन में solute का मूवमेंट होता है। ठीक है, इसी प्रोसेस को बोलते हैं osmosis. osmosis में एक सेमी परमेबल मेम्ब्रेन होती है और इसका हमारी लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंस रोल है, वो मैं एक एक करके आपको एक्सप्लेन करूंगा आगे चल के भी, पहले इसको आप समझते रहिएगा। ठीक है, ये देखिए, अगर आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, ये आप समझ सकते हो, तो इसमें solute कम है और solvent ज़्यादा है, जबकि इसमें solute ज़्यादा है compare then this, compare then इसके, इसके कंपेयर देन इसमें solute ज़्यादा है और solvent कम है। दैट मीन्स solvent ज़्यादा कंसंट्रेट है। तो क्या होता है, इधर से वाटर का मूवमेंट इधर होता है और तब तक ये वाटर का मूवमेंट होता रहता है जब तक कि दोनों का कंसंट्रेशन बराबर ना हो जाए। ठीक है, जब दोनों का कंसंट्रेशन बराबर हो जाएगा तो ये जो मूवमेंट है वो रुक जाएगा। तो ये होता है osmosis. अब इसकी हमारी लाइफ में बहुत सारे उपयोग होते हैं। जैसे आप जानते होंगे हमारी बॉडी में जो पानी फ्लूइड चढ़ाया जाता है, जो डॉक्टर आपको सॉल्यूशन चढ़ाते हैं वो हमेशा एनएस चढ़ाते हैं या आरएल चढ़ाते हैं। कभी आपने सुना है कि डिस्टिल्ड वाटर चढ़ाया जा रहा हो किसी व्यक्ति को? कभी ऐसा सुना आपने किसी व्यक्ति को डिस्टिल्ड वाटर चढ़ाया जा रहा हो? कभी नहीं सुना होगा। जब भी आप अगर कभी जाके देखेंगे तो उनके एनएस चढ़ाया जा रहा होगा, आरएल चढ़ाया जा रहा होगा, अन्य अन्य बहुत सारे फ्लूइड होते हैं, लेकिन कभी भी आपने डिस्टिल्ड वाटर चढ़ाते हुए नहीं देखा होगा। ऐसा क्यों करते हैं कि डिस्टिल्ड वाटर क्यों नहीं चढ़ाते, वो मैं आपको समझा रहा हूँ। और एनएस ही क्यों चढ़ाते हैं? एनएस का मतलब होता है नॉर्मल सलाइन, ठीक है, एनएस ही क्यों चढ़ाते हैं? और एनएस में नॉर्मली 0.85% सोडियम क्लोराइड होता है, जो हम, जिसको हम एनएस कहते हैं, नॉर्मल सलाइन हम जिसे कहते हैं, वो 0.85% सोडियम क्लोराइड होता है। ठीक है, इसी को हम एनएस बोलते हैं। अगर हम 0.85% सोडियम क्लोराइड का घोल बनाएं डिस्टिल्ड वाटर में तो उसी को हम एनएस कहते हैं। आप समझिएगा, जो डिस्टिल्ड वाटर है उसी में 0.85% सोडियम क्लोराइड अगर हम घोल दें तो वो बन जाता है एनएस, और उसी को हम बॉडी में चढ़ाते हैं। किसी भी बॉडी, जब किसी को डिहाइड्रेशन हो जाता है, आपने देखा होगा ग्लूकोज लगा होता है उनके बॉडी में चढ़ रहा होता है, तो बेसिकली वो बेसिकली वो क्या होता है, एनएससी होता है, नॉर्मल सलाइन होता है। तो अब एनएससी क्यों चढ़ाते हैं, डिस्टिल वाटर क्यों नहीं चढ़ाते? देखिए, जब ब्लड में वाटर तो सीधा सीधा आपकी ब्लड वेसल्स में चढ़ाई जाती है ना, जो एनएस होता है नॉर्मल सलाइन। तो अब ऐसे कंडीशन में जो एनएस होता है, नॉर्मल सलाइन जो होता है, नॉर्मल सलाइन, नॉर्मल सलाइन का कंसंट्रेशन, नॉर्मल सलाइन का कंसंट्रेशन का कंसंट्रेशन, ठीक है, और आपके ब्लड में प्रेजेंट सेल, ब्लड सेल के जो साइटोप्लाज्म होते हैं, सेल के जो साइटोप्लाज्म होते हैं, जैसे आरबीसी हो गया, यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे देखिए आरबीसी हो गया, डब्ल्यूबीसी हो गया, इनके जो साइटोप्लाज्म होते हैं, इनके जो साइटोप्लाज्म होते हैं, नॉर्मल सलाइन का कंसंट्रेशन और इनके साइटोप्लाज्म का कंसंट्रेशन बराबर होता है। ठीक है, क्या होता है, बराबर होता है। और यही वजह है कि अगर आपकी बॉडी में डिहाइड्रेशन हो रहा होता है तो जब नॉर्मल सलाइन चढ़ाया जाता है तो इतना नॉर्मल सलाइन एब्जॉर्ब होता है जब तक कि इसका बराबर ना हो जाए, जब तक इसमें वॉल्यूम बराबर ना हो जाए, जब तक इसका कंसंट्रेशन बराबर ना हो जाए। ठीक है, तो ये इसलिए होता है, तो ज़्यादा एनएस, आप समझिएगा बात, अगर एनएस बॉडी में चढ़ाया जा रहा है तो एनएस उतना ही एब्जॉर्ब होगा जितना कि इस सेल में वॉल्यूम है, जितना कि इस सेल में एब्जॉर्ब हो सकता है। लेकिन अगर किसी व्यक्ति को डिस्टिल्ड वाटर चढ़ा दिया जाए तो डिस्टिल्ड वाटर चढ़ाया जाएगा तो डिस्टिल्ड वाटर का कंसंट्रेशन कम होता है, बिल्कुल कंसंट्रेशन नहीं होता, और ये कंसंट्रेट सॉल्यूशन है। तो अब क्या होगा, डिस्टिल्ड वाटर का एब्जॉर्प्शन नॉर्मल सेल में ज़्यादा होने लगेगी और ज़्यादा एब्जॉर्प्शन होने की वजह से आरबीसी रैप्चर्ड कर जाएगी, फट जाएगी। इसका मतलब आपका ब्लड सेल फट जाएगा। और इसीलिए कभी भी किसी व्यक्ति को एनएस नहीं चढ़ाया जाता, सॉरी डिस्टिल्ड वाटर नहीं चढ़ाया जाता। जब भी चढ़ाया जाता है एनएस चढ़ाया जाएगा या आरएल चढ़ाया जाएगा, इस तरह के फ्लूइड चढ़ाए जाएंगे। अगर आप किसी व्यक्ति को डिस्टिल्ड वाटर चढ़ा देते हैं तो उसको हीमोलाइसिस हो जाएगा, क्योंकि वाटर जो होगा, डिस्टिल्ड वाटर जो होगा वो ब्लड सेल ज़्यादा एब्जॉर्ब कर लेगी इंडो osmosis प्रोसेस के द्वारा। इंडो osmosis से इसमें एब्जॉर्प्शन ज़्यादा हो जाएगा और एब्जॉर्प्शन ज़्यादा होने की वजह से आरबीसी रैप्चर्ड हो जाएगी। ठीक है, तो यही वजह है कि जब भी बॉडी में फ्लूइड चढ़ाया जाता है वो या तो एनएस चढ़ाया जाता है या तो आरएल चढ़ाया जाता है। ऐसे बहुत सारे फ्लूइड होते हैं। इसके साथ साथ osmosis का और स्टेप बताता हूँ। osmosis आप एक जानते होंगे, ग्रेप्स, अंगूर। osmosis का एग्जाम्पल आपको अंगूर में भी देखने को मिल सकता है कि अगर आप, अब मैंने एक चीज़ आपको बताया है, हमेशा इस बात को ध्यान रखिएगा कि osmosis में हमेशा सेमी परमेबल मेम्ब्रेन की ज़रूरत होती है, और यहाँ पे सेमी परमेबल मेम्ब्रेन का काम कौन करता है, ये आरबीसी या जो ब्लड सेल की आउटर मेम्ब्रेन होती है जिसे आप सेल मेम्ब्रेन कहते हैं, वो किसका, किस चीज़ का काम कर रही है, सेमी परमेबल मेम्ब्रेन का। इस बात का हमेशा ध्यान रखिएगा, जहां पर भी osmosis होगा वहां पे सेमी परमेबल मेम्ब्रेन की कंपलसरी होगी। ठीक है, तो यहाँ पे सेमी परमेबल मेम्ब्रेन का काम कौन कर रहा है, सेल मेम्ब्रेन। अब उसी तरह से ग्रेप्स की बात कर लें, अंगूर की बात कर लें। अगर अंगूर को हम किसी कंसंट्रेट सॉल्यूशन में, अगर आप कहते हैं शुगर के कंसंट्रेट सॉल्यूशन में डाल दें, शुगर मतलब आप समझ रहे हैं, चीनी के गाढ़े सॉल्यूशन में डाल दें, तो अंगूर का जो अंदर का वाटर होगा वो एक्सो osmosis के थ्रू बाहर निकल जाएगा। ठीक है, क्योंकि बाहर का कंसंट्रेशन ज़्यादा है, अंदर का कंसंट्रेशन कम है। तो मैंने आपको बताया था कि लोअर कंसंट्रेशन से हायर कंसंट्रेशन की तरफ मूवमेंट होता है, और किसका मूवमेंट होता है, solvent का। तो जो ग्रेप्स है उससे जो अंदर के हैं फ्लूइड वो बाहर निकल जाएंगे, और इसे बोलते हैं एक्सो osmosis. इस तरह के प्रोसेस को बोलते हैं एक्सो osmosis. तो ऐसे में क्या होगा, अंगूर इसमें बिल्कुल चिपक जाएगा, सूखा सा हो जाएगा। ठीक है, वहीं अगर हम किशमिश की बात कर लें, आप किशमिश जानते होंगे, अंगूर का जो सूखा सूखे सूखे आते हैं मार्केट में अवेलेबल होते हैं। अगर हम किशमिश को वाटर में डाल दें, प्योर वाटर में डाल दें, तो क्या होगा, इंडो osmosis के द्वारा इसमें वाटर एब्जॉर्ब हो जाएगा, क्योंकि अंदर का कंसेंट, जो अंदर का कंसंट्रेशन है वो हायर है और बाहर का कंसंट्रेशन लोअर है, तो लोअर कंसंट्रेशन से हायर कंसंट्रेशन की तरफ मूवमेंट हो जाएगा solvent का, और क्या होगा, ये जो इसमें किशमिश है वो धीरे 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 फूल जाएगा। तो ये इसे यहाँ पे इंडो osmosis होता है। तो मैंने दो चीज़ें आपको बता दी, एक तो osmosis बता दिया मैंने, दूसरी मैंने आपको एक्जो osmosis बता दिया, इंडो osmosis. जब किसी सेल से या किसी सेलुलर स्ट्रक्चर से बाहर की तरफ solvent का मूवमेंट होता है तो उसे बोलते हैं एक्जो osmosis, और जब अंदर की तरफ मूवमेंट होता है तो उसे एंडो osmosis बोलते हैं। जैसे अंगूर का गाढ़े शुगर के सॉल्यूशन में, गा, गाढ़े शुगर के सॉल्यूशन में चिपक जाना, श्रिंक हो जाना क्या कहलाता है, एक्जो osmosis. और किशमिश का नॉर्मल पानी में फूल जाना एंडो osmosis कहलाता है। तो ये बाहर भी आपको ये एक्टिविटीज़ देखने को मिल सकती है और हमारी बॉडी के अंदर भी देखने को मिल सकती है, ठीक है। तो ये होता है osmosis, जो आपको मुझे लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा।